हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Health life में। फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे स्वस्थ रहने के सही तरीकों के बारे में कि हमें स्वस्थ रहने के लिए अपने जीवन में क्या क्या करना चाहिए। सबसे पहले हम जानेंगे वॉक करने का सही तरीका क्या है। तो हम आपको बता दें कि फ्रेंड्स की हम में से बहुत से लोगों को वॉक करने का सही तरीका मालूम नहीं है, जिसकी वजह से उनके स्वास्थ्य के फ़ायदे के बजाय नुकसान पहुँचता है। इसलिए हम आपको बताएँगे वॉक करने का सही तरीका और किस उम्र में वॉक करनी चाहिए। जो लोग रोज़ाना व्यायाम नहीं कर पाते, उनके लिए सैर करना बेहद ज़रूरी है। जब आप वॉक कर रहे हैं तो उस समय आप अपनी पीठ को सीधा रखें। ज़्यादातर लोग पीठ झुकाकर वॉक करते हैं। यह तरीका बिल्कुल गलत है। अगर आप झुककर वॉक करते हैं तो इस तरह से वॉक करने पर आपकी पीठ में तकलीफ़ बढ़ जाएगी। इसलिए वॉक करते समय पीठ को सीधा रखें। वॉक करते समय हाथों को बांधना नहीं चाहिए। अगर आप हाथों को बाँध कर वॉक करते हैं तो इससे आपके कंधों में भी दर्द हो जाएगा। अक्सर ऐसा होता है कि कुछ लोग 10 से 15 मिनट ही वॉक करते हैं। हम आपको बता दें कि रोज़ाना कम से कम 30 मिनट तक वॉक ज़रूर करें। ऐसा करने से आप स्वस्थ रहेंगे। अब हम जानेंगे स्वस्थ रहने के पंद्रह सूत्रों के बारे में। सबसे पहला सूत्र यह है कि प्रतिदिन आप प्रातः सूर्योदय से पहले उठकर दो या तीन किलोमीटर घूमने जाएँ। भगवान सूर्य की आराधना से दिन का आरंभ करें। इससे एक शक्ति जागृत होगी जो आपके दिल और दिमाग को ताज़ा रखेगी। दूसरा सूत्र यह है कि हमें अपने शरीर को हमेशा सीधा रखकर बैठना चाहिए। चले तो तनकर चले और खड़े रहे तो तनकर ही खड़े रहना चाहिए। ऐसा करने से हमारा शरीर चुस्त रहेगा। तीसरा सूत्र यह है कि फ्रेंड्स, भोजन से ही हमें अपने स्वास्थ्य को बनाने का प्रयास करना चाहिए। इसका सही तरीका है, भोजन खूब चबा चबा कर खाएँ ताकि जिससे आपको आनंद भी मिले और आपका पाचन क्रिया भी ठीक रहे। इससे कोई भी समस्या उत्पन्न ही नहीं होगी। चौथा सूत्र यह है कि मोटापा आने का मुख्य कारण तैलीय व मीठे पदार्थ होते हैं, जिसके सेवन से शरीर की चर्बी बढ़ती है, शरीर में आलस और सुस्ती आती है, इसलिए इन पदार्थों का सेवन सीमित मात्रा में ही करना चाहिए। पांचवा सूत्र यह है कि गरिष्ठ भारी भोजन या हजम न होने वाले भोजन का त्याग कर दीजिए। अगर आप ऐसा नहीं कर पाते हैं तो आप पूरे दिन में सिर्फ़ एक समय का उपवास रखें। छह नंबर सूत्र यह है कि गाड़ी, बस, ट्रक, बाइक, इन सब चीज़ों का उपयोग कम करें। जहाँ तक हो सके उतना पैदल चले, क्योंकि पैदल चलने से मांसपेशियों का व्यायाम होगा, जिससे आप निरोग रहकर आकर्षक बनेंगे। साथ ही पर्यावरण की भी रक्षा होगी। सात नंबर सूत्र यह है कि हमें प्रतिदिन भोजन में अधिक से अधिक मात्रा में फल सब्जियों का प्रयोग करना चाहिए, जिससे हमारा शरीर उन पोषक तत्वों को प्राप्त कर स्वस्थ रहेगा। फ्रेंड्स, आठ नंबर सूत्र हम आपको यह बता रहे हैं कि आपको अपने दिमाग में सुस्ती नहीं आने देना है। आपको अपने कार्य को तत्परता के साथ करने की चाह रखनी होगी। नौ नंबर सूत्र यह है कि आप अपने घर के कार्य को स्वयं करें। यह कार्य आपको अनेक व्यायाम का फल देंगे। फ्रेंड्स, दस नंबर सूत्र यह है कि व्यस्तता एक वरदान है। यह दीर्घायु होने की मुफ़्त दवा है, इसलिए आप स्वयं को जितना हो सके उतना व्यस्त रखें। आठ नंबर सूत्र यह है कि कपड़े अपने व्यक्तित्व के अनुरूप पहने, थोड़े चुस्त कपड़े पहने, इससे फुर्ती बनी रहेगी।
बारह नंबर सूत्र यह है कि जीवन चलने का नाम है, गतिशीलता ही जीवन है, यह सदा याद रखें। तेरह नंबर सूत्र यह है कि अपने जीवन में लक्ष्य, उद्देश्य और कार्य के प्रति समर्पण का भाव रखें, तभी जाकर आप अपने जीवन में लक्ष्य की प्राप्ति कर पाएंगे। चौदह नंबर सूत्र यह है कि शरीर की सुंदरता के साथ साथ मन की भी सुंदरता बेहद जरूरी, उसकी सफाई में भी इसका विशेष ध्यान रखें। पंद्रह नंबर सूत्र यह है कि आप सुबह एवं रात को मंजन अवश्य करें। इसके साथ ही जब आप सोने जा रहे हैं तो स्नान करके कपड़े अवश्य बदल लें। ऐसा करने से आप ताजगी महसूस करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थे आपके जीवन में स्वस्थ रहने के कुछ सूत्र। Thanks for watching this video. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ दोस्तों, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी। फिर मिलेंगे ऐसे ही नए वीडियो के साथ।